फाइव सेंस ऑर्गन्स है जिसके द्वारा हम किसी चीज़ को डिटेक्ट कर पाते हैं, राइट, और जान पाते हैं उसके बारे में। तो चलिए आज हम एक से पांच सेंस ऑर्गन कौन से हैं। एक आपका है नोज़ है, आइज़ है, ईयर है, टंग है और स्किन है। सबका अलग अलग काम है। जैसे आइज़ का जो भी आप देखते हैं, राइट, वो आपका आई का काम होता है देखने का, और ईयर का जो होता है सुनना, तो कैसा लगता है, इसके लिए अलग एडजेक्टिव्स है। टंग का होता है आपके टेस्ट का, और उसी प्रकार से आपका हैंड का होता है यानी स्किन का होता है। अगर किसी स्किन की बात करूँ तो वह होता है आपके महसूस करने का कैसा कोई चीज़ है, मतलब उसको टच करके, राइट। तो चलिए आज हम देखते हैं आ, कुछ इसी प्रकार के एडजेक्टिव्स हैं मेरे पास में। टोटल ट्वेल्व एडजेक्टिव्स है जो आप देख रहे हैं, प्रिकली, शार्प, जैक। तो ये Surface की बात की गई, Surface छू, छूने में कैसा लगता है, राइट। तो चलते हैं, पहला फर्स्ट है प्रिकली। प्रिकली कैसा होता है? ये वैसा Surface होता है जो चुभता है, राइट, कांटेदार होता है, जैसा कि आप पिक्चर में भी देख रहे हैं। तो हमें क्या करना है ना, पिक्चर से बहुत कुछ समझना है जो इसमें दिया हुआ है, और बहुत कुछ आइडिया लेना है ताकि हम इस चीज़ को समझ सके कि आखिर है क्या। तो प्रिकली में आप देखते हैं कांटेदार जो Surface होता है, जो अनकंफर्टेबल हो जाता है Surface, वह हमारा प्रिकली हो गया। शार्प में क्या होता है, जैसे कि आप देखे होंगे चाकू हो गया तो उसका धार कैसा होता है, शार्प होता है, तो वो पतला हो जाता है और तेज होता है, किसी चीज़ को काटने के लिए वो यूज़ किया जाता है, राइट। अब हम चलते हैं जैग्ड क्या है। जैग्ड को समझना बहुत ज़रूरी है, हो सकता है आपके लिए नया वर्ड हो। तो जैग्ड क्या होता है कि ये अनइवन शेप होता है, राइट। अनइवन शेप होता है, आ, कहने का मतलब बराबर शेप नहीं होता है, समतल शेप नहीं होता है। जैसे कि आप देख लीजिए, अपने दांत को ही ले लीजिए, क्या दांत अब टंग से आप टच करेंगे चारों तरफ तो क्या सेम है? नहीं, ठीक है, ऊपर नीचे हो ही जाता है, समतल नहीं है पूरा। या अगर हम बात करी करें आरी जो होता है जिससे क्या बोलते हैं, आ, लकड़ी काटी जाती है, राइट, जिसमें नुकीले दांत होते हैं, वो आप देखिएगा उस ब्लेड को, उसका ब्लेड भी क्या होता है, समतल नहीं होता है, बराबर नहीं होता है, और नुकीला कहीं ऊंचा कहीं नीचा ऐसे करके होता है। उसी प्रकार से पत्तियां जो होती हैं उसके आप किनारे को देखिएगा, एजेस को देखिएगा, वो सेम नहीं होता है, ठीक है, सबकी पत्तियां सेम नहीं होता है। तो ये भी हम देख सकते हैं कि ये जैग्ड है, मतलब एक तरीके से अगर हिंदी में कहें हम तो कटा फटा हो जाता है, चाहे दांतेदार भी हो जाता है, कांटेदार भी हो जाता है, लेकिन कांटेदार कहना यहाँ उतना सही नहीं होगा, प्रिकली के सेंस से अलग हो जाएगा, लेकिन यहाँ कांटेदार और दांतेदार करने का मतलब होता है जैसे आड़ी होता है, तो इस प्रकार के। और दूसरा चीज़ हम देख सकते हैं यहाँ पे अगर पिक्चर की हम बात करें तो यहाँ पे देखिएगा कि बोतल एक फूटा हुआ है और जब बोतल के ऊपर वाले भाग को आप टच कीजिएगा तो कैसा है, ऊपर नीचे, या देखने में भी लग रहा है ऊपर नीचे ये है, तो ये किस प्रकार का है, जैग्ड है, ठीक है, ये जैग्ड Surface है। कौन सा Surface है, जैग्ड Surface है। आप देख सकते हैं फूटे हुए पार्ट को, ऊपर वाला पार्ट जो जहां से फूटा हुआ है, ठीक है, और समतल नहीं है, बराबर नहीं है, अनइवन है। अब हम आगे चलते हैं, फ्लफी क्या होता है, राइट। फ्लफी क्या होता है ना, रोएदार होता है। कहने का मतलब जिसको छुइएगा ना, जैसे खिलौना उलौना होता है, छुइएगा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट आपको महसूस होगा, जैसे कि टोई वाला एनिमल ले लेते हैं, राइट, <clears throat> या बिल्ली के आप देखेंगे, अगर छोटा बिल्ली है या डॉग होता है, काफ़ी मुलायम होता है उसका अगर बाल, तो फ्लफी होता है। शाइनी क्या होता है, चमकदार, इसमें तो कोई बताने वाली चीज़ नहीं है। शाइनी कहने का मतलब चमकता है वो, लेकिन उसी का अगर हम देख ले ग्लोसी भी होता है। शाइनी मतलब तो हमारा चमकदार हो गया, लेकिन ग्लोसी कहने का मतलब क्या होता है, ग्लोसी कहने का मतलब होता है कि ये स्मूथ भी होता है, चिकना भी होता है और चमकदार भी होता है, दोनों चीज़ इसमें फाइंड होता है ग्लोसी में। और दूसरा चीज़ हम देख सकते हैं, यह देखने में अट्रैक्टिव लगता है, देखने में अच्छा लगता है, ठीक है। और क्या होता है इसमें खासियत, खासियत ये होता है कि जब इस पर लाइट पड़ता है तो रिफ्लेक्ट करता है, अच्छा लगता है ये चीज़, ठीक है। अब हम चलते हैं स्मूथ, स्मूथ मतलब चिकना, और इसी का ठीक उल्टा होता है रफ, खुरदुरा, राइट। अब उसी प्रकार से आगे चलते हैं, बम्पी क्या होता है, बम्पी भी काफी इंपॉर्टेंट वर्ड है। बम्पी करने का मतलब जो स्मूथ नहीं है, चिकना नहीं है, मतलब आ, इसका जो अगर बम्पी की हम बात करें तो बम्पी में क्या होता है, जैसे आप देखेंगे रोड को, रोड कहीं गड्ढा है, मतलब सही रोड नहीं है, यानी बम्पी है, रोड ठीक नहीं है, यानी कहने का मतलब बम्पी है, कहीं गड्ढा टाइप का है तो कहीं ऊंचा है, यानी कहीं कहीं कहने का मतलब ये हुआ कि वहां पे लंप पड़ा हुआ है, या तो लंप कहने का मतलब लंप ऑफ स्टोन हो गया, आ, पत्थर पड़े हुए हैं आपके, या हम कह सकते हैं एक तरीके से कि बम्प, बम्प कहने का मतलब होता है कि जैसे कि कुछ उभरा हुआ भाग है, जैसे मानते हैं कि रोड सही नहीं होता है तो क्या होता है कि ऊंचा होगा और नीचा होगा, तो ऊंचे वाले भाग को क्या कहेंगे, बम्प कह देते हैं। जैसे बम्प कहने का मतलब एक बहुत अच्छा एक डिक्शनरी में मैंने देखा था, बम्प कहने का मतलब जैसे कि एक प्रेग्नेंट वुमन वुमन होती है, उनका पेट जिस तरीके से निकला होता है तो वो क्या है, बम्प टाइप का है, बल्चेज आउट, राइट, मतलब बाहर की तरफ निकला हुआ होता है। उसी प्रकार अगर किसी Surface का सतह होता है तो उसको हम बम्प कहते हैं, राइट। और लंप कहने का मतलब तो आप समझ ही गए होंगे कि कोई एक शेप में नहीं है, जैसे कि आप लंप ऑफ कोल देख लीजिए, कोल क्या एक शेप में होता है, कोई उसका शेप नहीं होता, राइट। जैसे कि आप ऐसे पत्थर जो पड़े रहते हैं रोड पे, तो आप उसका देख लीजिए, एक शेप में नहीं होता, तो उसको हम लंप बोलते हैं, राइट। गांव में ढेला एक होता है, मिट्टी का होता है, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, उसको भी हम लंप ही बोलते हैं।
तो ये रहा आपके वर्ड्स। और आगे चलते हैं, ग्रीसी कहने का मतलब क्या होता है। तो अगर हम कहें कि ग्रीसी, ग्रीसी कहने का मतलब होता है चिकनाई वाला, राइट, तैलीय एक तरीके से, तो उसको हम ग्रीसी बोलते हैं। <coughs> और अगर हम आगे चलें तो आगे है आपका स्लिपरी है। स्लिपरी कहने का मतलब कि चिकनाई वाला, राइट, <coughs> फिसलन भरा, जैसे कि साबुन उबुन लाते हैं, देखना स्लिपरी होता है, तुरंत हाथ से निकल जाता है। स्टिकी कहने का मतलब चिपकने वाला, जो ज़्यादा चिपचिपा होता है उसको हम स्टिकी कहते हैं। जैसे कि आप एक उदाहरण में दूँ, ग्लू होता है, गोंद होता है, कैसा होता है, चिपचिपा होता है, चिपक जाता है। और अगर हम सेलो टेप की बात करें वो भी स्टिकी होता है। अगर हम बात करें <coughs> च्यूंगम की, जैसे कि मैंने ऊपर लिखा है वाइड ऑफ <coughs> च्यूंगम, तो वाइड कहने का मतलब होता है लंप ऑफ च्यूंगम, राइट। जैसे कि हम च्यूंगम खा लेते हैं और उसको कहीं चिपका देते हैं तो क्या होता है, चिपक जाता है। तो ये चिपक जाता है कहने का मतलब क्या हुआ कि वो स्टिकी है। तो च्यूंगम क्या होता है, स्टिकी होता है, राइट। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अगर आ, कीचड़ हो गया है तो वहाँ पे क्या हो जाता है, हमारा पाँव स्टिकी हो जाता है, राइट। और अगर हम बात करें <coughs> बात करें ऑयल अगर ये हो जाता है तो क्या हो जाता है, स्लिपरी हो जाता है, राइट। तो ये हमें अंतर सब, समझना है स्लिपरी में और स्टिकी में। स्केली क्या होता है, स्केली मतलब जैसे आप देखेंगे आ, मछली होता है या सांप होता है, उसका जो Surface होता है, उसका जो स्किन होता है ऊपर का, आप कैसा देखेंगे, स्केल टाइप का होता है, राइट, स्केली होता है। स्केल टाइप करने का मतलब ये हुआ कि आप ऊपर देखेंगे खुरदुरा टाइप का है, चिकना नहीं होता है। वैसे ही आ, उसको स्केली कहते हैं। और हमारे शरीर में भी ऐसा ही होता है। शरीर के अगर स्किन की बात करें तो जब तेल नहीं लगाया जाता है, जब ड्राई हो जाता है हमारी स्किन, तो कुछ इस प्रकार का हो जाता है, राइट, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो इसको भी स्केली कहते हैं। तो ये रहा आपके वर्ड्स। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा और आप इसको यूज़ करेंगे, right. Thank you, thank you so much.